Hello everybody, welcome back to my channel Techie Tutions and you are listening to Charu, your technical tutor. So we are in our lecture number 12 of the series Fundamental of Computer और आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं प्रिंटर्स के बारे में। तो दोस्तों, PRINTER एक ऐसे आउटपुट या पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं जो कि मॉनिटर पर शो हो रहे आउटपुट को एक पेपर पर प्रिंट करके देते हैं। जब तक वो आउटपुट हमें मॉनिटर पर शो हो रहा होता है हम उसे सॉफ्ट कॉपी कहते हैं और जैसे ही ये आउटपुट एक पेपर पर प्रिंट होकर आ जाता है तो हम उसे हार्ड कॉपी कहते हैं। दोस्तों, प्रिंटिंग करने के लिए PRINTER में बहुत सारे अलग-अलग तरह के हार्डवेयर या पार्ट्स का यूज़ किया जाता है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर ये पार्ट्स होते क्या-क्या हैं और इनका काम क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एक PRINTER के एक्सटर्नल पार्ट्स क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहला है पेपर सपोर्टर। लोड किए गए पेपर को सपोर्ट करने का काम करता है पेपर सपोर्टर। अगला है एज गाइड। जब भी यूज़र किसी पेपर को लोड करता है तो वो स्ट्रेट लोड हो रहा है या नहीं, इसे गाइड करता है एज गाइड। अगला है PRINTER कवर। PRINTER के इंटरनल मैकेनिज्म को प्रोटेक्ट या कवर करने का काम करता है PRINTER कवर। अगला है आउटपुट ट्रे। इजेक्टेड पेपर को रिसीव करने का काम करता है आउटपुट ट्रे और इसके थ्रू रिसीव करने के बाद पेपर को ज़रूरत होती है सपोर्ट की और ये सपोर्ट देता है आउटपुट ट्रे एक्सटेंशन। अगला है शीट फीडर। आपने गौर किया होगा कि जब भी हम किसी तरह की प्रिंटिंग को चालू करते हैं या कंप्यूटर से कमांड जाता है प्रिंटिंग के लिए, तो PRINTER अपने आप ही एक पेपर को सिलेक्ट करके अंदर उसे प्रिंटिंग करने के लिए इंसर्ट कर लेता है और ये काम होता है शीट फीडर की हेल्प से। तो चलिए अब देख लेते हैं कि एक PRINTER के इंटरनल पार्ट्स क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहला है ink cartridge clamp. Ink cartridge clamp ink cartridge को होल्ड करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा हम इसे भी सिर्फ तभी ओपन करते हैं जब हमें इंक कार्ट्रिज को इंस्टॉल या रिप्लेस करना हो। नेक्स्ट है print head. Print head paper पर प्रिंटिंग करने के लिए या इंक की डिलीवरी करने के लिए यूज़ किया जाता है। अगला है adjust lever. Adjust lever print head और पेपर के बीच में डिस्टेंस को मेंटेन करने के लिए यूज़ किया जाता है। लास्ट है कंट्रोल पैनल। जी नहीं, ये वो विंडो वाला कंट्रोल पैनल नहीं है। हमारे PRINTER के पास भी एक अलग से कंट्रोल पैनल होता है उसका खुद का, जो कि सिर्फ उसके ही पार्ट्स को या एक PRINTER के ही फंक्शंस को कंट्रोल करता है। तो दोस्तों, हमारा अगला टॉपिक है types of PRINTER. प्रिंटर्स को बेसिकली दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, इम्पैक्ट PRINTER और नॉन इम्पैक्ट PRINTER। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि इम्पैक्ट प्रिंटर्स क्या होते हैं। दोस्तों, इम्पैक्ट प्रिंटर्स वो प्रिंटर्स होते हैं जो डायरेक्टली पेपर और इंक रिबन के बीच के कॉन्टैक्ट के बेसिस पर काम करते हैं। इन्हें भी दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, डॉट मैट्रिक्स PRINTER और डेजी व्हील PRINTER। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि डॉट मैट्रिक्स PRINTER क्या होते हैं। तो दोस्तों, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्स को जब भी किसी कैरेक्टर को प्रिंट करना होता है तो वो पहले उसी शेप की एक डॉट की सीरीज को क्रिएट करता है। ये डॉट इतने पास में होते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता है कि ये अलग-अलग हैं। अगला है डेजी व्हील PRINTER।
डेजी व्हील प्रिंटर्स बिल्कुल एक पुराने टाइपराइटर्स की तरह ही होते हैं, बस फ़र्क इतना होता है कि कीबोर्ड की जगह पर इसमें एक व्हील होता है जिसके आउटर एज पर अलग अलग कैरेक्टर्स की डिज़ाइन बनी हुई होती है। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स की तरफ। इम्पैक्ट प्रिंटर्स की तरह ये डायरेक्टली रिबन को पेपर पर हिट होने नहीं देता है। इसकी जगह पर ये या तो लेज़र या तो ज़ेरोग्राफिक या तो इलेक्ट्रोस्टैटिक या केमिकल या फिर इंकजेट टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करते हैं और इसलिए ये इम्पैक्ट प्रिंटर से काफ़ी फास्ट भी होते हैं और इनकी मेंटेनेंस भी काफ़ी कम होती है। इन्हें भी बेसिकली दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, पहला है लेज़र प्रिंटर और दूसरा है इंकजेट प्रिंटर। तो सबसे पहले देखते हैं कि लेज़र प्रिंटर्स क्या होते हैं। तो दोस्तों, लेज़र प्रिंटर्स ऐसी मशीन का यूज़ करते हैं जो कि लेज़र के थ्रू टोनर पाउडर को हमारे पेपर के ऊपर मेल्ट करके कैरेक्टर्स को प्रिंट करने का काम करती है। अगला है हमारा इंकजेट प्रिंटर। दोस्तों, इंकजेट प्रिंटर स्प्रेइंग टेक्नोलॉजी का यूज़ करती है। इसका मतलब किसी पेपर पर किसी भी तरह के कैरेक्टर को प्रिंट करने के लिए ये इंक को उस पर स्प्रे करती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। And if you like my video then please give me a big thumbs up and if you are new to my channel then subscribe my channel and hit the bell icon, so whenever I post a video you will get the notification of it. Thank you very much.